गाइस तीस हज़ार से लेके पचास हज़ार की प्राइस रेंज में जब भी बात आती है बेस्ट कैमरा लेने की तो सबसे बड़ी कंफ्यूजन ये रहती है कि हम कौन सी कंपनी का कैमरा ले। कोई कहता है कैनन का अच्छा है, कोई कहता है सोनी का, तो कोई कहता है निकॉन का। तो आज की वीडियो में गाइस मैं आपको यही बताने वाला हूँ। आज मैं आपको बताऊंगा कि बेस्ट DSLR कैमरा कौन से हैं पचास हज़ार की रेंज में, या फिर Mirrorless कैमरा कौन से हैं जो आप ले सकते हैं। एंड गाइज जो मैं कैमरा आज की वीडियो में बताने वाला हूँ, इनमें से काफ़ी सारे कैमरास को मैंने हैंड्स ऑन और टेस्ट किया हुआ है, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उनकी डेडिकेट वीडियोस, डिटेल में उनकी स्पेसिफिकेशन, सब कुछ आपको जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो इस वीडियो को पूरी एंड तक देखेंगे तभी आपको एक एक चीज़ समझ आ जाएगी, क्योंकि ये वीडियो थोड़ी सी लंबी होने वाली है, बट मैं आपको कोशिश करूंगा बेस्ट वे में हर कैमरा की बेस्ट स्पेसिफिकेशन और उसके खास फीचर्स समझाने की। तो गाइज बिना टाइम वेस्ट किए करते हैं इस वीडियो को शुरू और देखते हैं कौन-कौन से कैमराज हमें देखने को मिलते हैं बेस्ट 2021 में।
जानिए फोटोग्राफी और वीडियो प्रोडक्शन से रिलेटेड हर एक बात। Watch, learn, enjoy.
तो गाइस सबसे पहले बात करते हैं कि स्टार्टिंग रेंज में कौन से कैमरा बढ़िया है। अगर आप तीस हज़ार का बजट रखते हैं तो आपको मिलने वाला है कैनन की तरफ से कैनन का 1500D camera. बहुत ही अच्छा कैमरा है, हालांकि इसे रिलीज़ हुए काफ़ी टाइम हो गया है, बट ये कैमरा स्टिल कैनन ब्रांड में तीस हज़ार में काफ़ी अच्छा परफॉर्म करता है। इसके अलावा हमें तीस हज़ार में और कोई ऑप्शन अच्छा नहीं मिलता कैनन ब्रांड में। तो कैनन के 1500D की अगर मैं स्पेसिफिकेशंस की बात करूँ तो हमें मिलता है 24.1 मेगापिक्सल के साथ डिजिक 4 प्रोसेसर और आपको मिलते हैं इसमें 9 ऑटो फोकस पॉइंट्स, यानी कि जब आप शूट करेंगे तो आपको 9 डॉट्स मिलती है व्यू फाइंडर से देखने पर, जिससे आप सब्जेक्ट को आसानी से शूट करवा सकते हैं। हाई स्पीड शूटिंग के लिए, यानी कि जब आप बर्ड फोटोग्राफी करते हैं या फिर आप चाहते हैं ना कि फास्ट मूविंग सब्जेक्ट को शूट कर सकें, तो उस तरह के पर्पस के लिए गाइज आपको मिलती है 3 फ्रेम्स पर सेकंड की स्पीड इस कैमरा में, जो मुझे कुछ ज़्यादा अच्छी नहीं लगी, बट प्राइस के अकॉर्डिंग ये सब ठीक है। मतलब जो स्पेसिफिकेशन है एक बिगिनर के लिए सीखने के लिए काफ़ी अच्छी है, या फिर अगर आप बेसिक यूज़ करना चाहते हैं इस कैमरा से तो काफ़ी अच्छा कर सकते हैं। आईएसओ पावर की बात करें तो आईएसओ गाइज आप 100 से लेके 6400 तक बूस्ट कर सकते हैं। इतना ज़्यादा अच्छा नहीं है, बट हाँ आपका एज ए बेसिक फोटोग्राफी काम चल जाएगा। अगर आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि लो लाइट में ज़्यादा अच्छी परफॉर्मेंस आए तो वो आप इस कैमरा से एक्सपेक्ट नहीं कर सकते। बेसिकली आपको फोकस हंटिंग की प्रॉब्लम थोड़ी बहुत देखने को मिलेगी इस कैमरा में जब आप लो लाइटिंग सिचुएशन में शूट करेंगे। इसके अलावा गाइस फोटोग्राफी के पॉइंट ऑफ व्यू से इस कैमरा में मुझे सबसे बड़ी कमी एज ए फोटोग्राफर या फिर बिगनर DSLR यूज़र लगी वो है जहां पर हम फ्लैश लगाते हैं ना गाइस, वहां पर इस कैमरा में सेंटर पिन नहीं है। तो अगर आप मैनुअल फ्लैश यूज़ करना चाहते हैं तो वो आप इसमें नहीं लगा पाएंगे, आपको महंगी टी टी एल फ्लैशेस लेनी पड़ेगी, ऑटोमेटिक फ्लैश लेनी पड़ेगी जो इस कैमरा के साथ रन करेगी। तो कहीं ना कहीं ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। अगर आप फोटोग्राफी सीखना चाहते हो तो आपको टी टी एल फ्लैश जो है, जो महंगी आती है, वो खरीदनी पड़ेंगी। अब बात करें गाइस अगर वीडियो शूटिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो इस कैमरा में आप फुल एच डी वीडियो 25 फ्रेम पर सेकंड की स्पीड पर शूट कर सकते हैं। वीडियो शूट करने पर कोई दिक्कत नहीं आपको होगी, मतलब फोकसिंग अच्छी है, ओवरऑल परफॉर्मेंस भी अच्छी है। बट एक कमी जो है वीडियो शूटिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको इस कैमरा में देखने को मिलेगी, वो है कि इस कैमरा में जो जहां पर माइक लगाते हैं ना, एक्सटर्नल माइक का जो पोर्ट होता है वो आपको नहीं मिलता। तो गाइज अगर आपको लगता है या फिर आपका यूसेज ऐसा है कि आपको एक्सटर्नल माइक लगाना पड़ेगा, वायरलेस माइक लगाना पड़ेगा या फिर कोई भी माइक लगाना पड़ेगा, तो उस तरह के केस में, उस तरह की सिचुएशन में आपको इस कैमरा में प्रॉब्लम होगी, आप एक्सटर्नल माइक नहीं लगा पाएंगे। ओवरऑल गाइस कैमरा काफ़ी अच्छा है, तीस हज़ार में बहुत ही अच्छा ऑप्शन जो है मिल जाता है कैनन का पंद्रह सौ डी। अब ये आपके पर्पस के ऊपर डिपेंड करता है कि ये वाला कैमरा आपके लिए फिट होता है या नहीं होता, बट एज ए बिगिनर काफ़ी बेस्ट कैमरा है ये थर्टी थाउजेंड की रेंज में। अब बढ़ते हैं गाइस थर्टी थाउजेंड की प्राइस रेंज में निकॉन ब्रांड की तरफ। तो निकॉन में आपको मिलता है निकॉन का डी थर्टी फाइव हंड्रेड, एक बहुत ही अच्छा कैमरा है। और अगर मैं करंटली बात करूँ तो तीस हज़ार की प्राइस रेंज में निकॉन ब्रांड में इकलौता कैमरा है जो आपको ये वाला मिलता है। तो इसके अगर हम स्पेसिफिकेशंस की बात करें तो स्पेसिफिकेशंस में आपको मिलता है 24.2 मेगापिक्सल के साथ एक्स स्पीड फोर प्रोसेसर। हालांकि इस कैमरा को रिलीज हुए काफ़ी टाइम हो चुका है, बट अभी भी ये कैमरा काफ़ी अच्छा चल रहा है मार्केट में, अभी भी इसकी काफ़ी डिमांड है। और अगर हम गाइस बात करें फोकस पॉइंट्स की, तो आपको मिलते हैं 11 फोकस पॉइंट्स इस कैमरा में, यानी कि 11 डॉट्स की मदद से जो है आप अपने सब्जेक्ट के ऊपर ईजिली फोकस करवा सकते हैं। और आईएसओ पावर की बात करें तो आईएसओ आप बूस्ट कर सकते हैं 100 से लेके 25,600 तक। आईएसओ गाइस सबसे ज़्यादा काम आता है जब आपको लो लाइट सिचुएशन में शूट करना होता है, तो अगर आप लाइट एम्पलीफाई करना चाहते हैं तो उस लाइट को जो है, उस पावर को जो है कहते हैं आईएसओ। तो काफ़ी अच्छा जो है इसका आईएसओ कैपेसिटी है, काफ़ी अच्छी सेंसिटिविटी है। इसके अलावा गाइज अगर आप हाई स्पीड शूटिंग करना चाहते हो तो आप पाँच फ्रेम पर सेकंड की स्पीड से जो है शूट कर सकते हैं, यानी कि एक सेकंड में आप पाँच फोटोज इस कैमरा से क्लिक कर सकते हैं। ओवरऑल काफ़ी इंप्रेसिव है इस कैमरा की स्पेसिफिकेशंस फोटोग्राफी के पॉइंट ऑफ व्यू से। एंड गाइज अगर हम बात करें वीडियो शूटिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो आपको इस कैमरा में मिलती है full H D video 60 frame per second की स्पीड से शूट करने का ऑप्शन। बट जब मैं इस कैमरा को यूज़ कर रहा था तो मुझे सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही थी फोकस हंटिंग की। मतलब जब मैं हैंड्स ऑन कर रहा था, टेस्ट कर रहा था, तो जो फोकस शिफ्टिंग है ना एक सब्जेक्ट से दूसरे सब्जेक्ट पर, मान लीजिए आप पहले इस पर फोकस करवा रहे हैं फिर इस पर करवा रहे हैं, तो जो फोकस शिफ्टिंग है वो स्मूथ नहीं लगी मुझे, और कैमरा काफ़ी हंट करता है जब आप जल्दी से फोकस करवाने की ट्राई करते हैं। तो फोकसिंग में काफ़ी इशू है इस कैमरा में। तो इन जो इस कैमरा का कंक्लूजन है वो ये है कि अगर आप फोटोग्राफी सीखना चाहते हैं बहुत अच्छा कैमरा है, बट अगर आप वीडियो शूटिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से ये कैमरा लेने वाले हैं या सोच रहे हैं तो शायद ये वाला कैमरा आपके लिए ठीक नहीं होगा, ये एक अच्छा ऑप्शन नहीं रहेगा। अब बढ़ाते हैं गाइस थोड़ा सा बजट और अब बात करते हैं पचास हजार की रेंज में कौन सा कैमरा बढ़िया है कैनन ब्रांड में। तो कैनन में आपको मिलता है कैनन का दो सौ डी मार्क टू, बहुत ही अच्छा कैमरा है।
और इसकी अगर मैं स्पेसिफिकेशंस की बात करूँ तो आपको मिलता है 24.2 मेगापिक्सल्स के साथ डिजिक 8 प्रोसेसर, यानी कि जो कैमरा की प्रोसेसिंग है वो काफ़ी ज़्यादा जो है फास्ट मिलने वाली है कैनन 1500D के कंपैरिजन में। और अगर मैं फोकस पॉइंट्स की बात करूं या फोकसिंग स्पीड की बात करूं तो इस कैमरा में आपको मिलते हैं 9 ऑटो फोकस पॉइंट्स, और जिसमें आपको जो है guys dual pixel auto focus भी मिलता है। मान लीजिए आप फास्ट मूविंग सब्जेक्ट को ट्रैक करके शूट करना चाहते हैं तो उस तरह के सिनेरियो में या फिर ओवरऑल फोकसिंग में ड्यूअल पिक्सल ऑटो फोकस काफ़ी कमाल की परफॉर्मेंस देता है। और गाइज अगर आप लाइव व्यू में शूट करते हैं यानी एलसीडी स्क्रीन पर देखकर शूट करते हैं तो आपको मिलेंगे 3975 ऑटो फोकस पॉइंट, जो काफ़ी ज़्यादा गाइज कमाल के हैं। तो ये तो होगी ऑटो फोकस की बात। अगर आप करना चाहते हैं हाई स्पीड शूटिंग तो आप कर सकते हैं 5 फ्रेम पर सेकंड की स्पीड पर हाई स्पीड शूटिंग, यानी कि एक सेकंड में 5 फोटोज़ लगातार आप कैनन के 200D Mark II से खींच सकते हैं। तो हाई स्पीड शूटिंग के लिए भी काफ़ी हद तक अच्छा कैमरा है ये वाला। बट इस कैमरा में जो Canon 200D Mark II है इसमें एक प्रॉब्लम आपको देखने को मिलेगी, वो मैं आपको अभी बताता हूँ। उससे पहले मैं आपको बता दूँ कि इसके अंदर आईएसओ जो है वो हम बूस्ट कर सकते हैं 100 से लेके 25,600 तक, तो ये भी काफ़ी अच्छा है, आईएसओ पावर भी काफ़ी बढ़िया है। अब बात करते हैं प्रॉब्लम की जो मैं बताने वाला था। तो प्रॉब्लम गाइज इस कैमरा में ये है कि इस कैमरा में सेम कैनन 1500D की तरह जो सेंटर पिन होती है जहाँ पर हम फ्लैश लगाते हैं वो रिमूव्ड है, वो आपको नहीं मिलती। तो होता क्या गाइज, अब आप जब भी मैनुअल फ्लैश यूज़ करने की सोचेंगे तो आप इस कैमरा के साथ नहीं कर पाएंगे, आपको टीटीएल फ्लैश खरीदनी पड़ेगी। और जाहिर सी बात है गाइज, अगर आप टीटीएल फ्लैश खरीदते हैं तो वो आती है महंगी, तो कहीं ना कहीं आपका बजट बढ़ने वाला है। ये कैमरा फोटोग्राफी के पॉइंट ऑफ व्यू से लेते हैं तो आपको 7-8 हज़ार की फ्लैश खरीदनी पड़ेगी। बट इसके अलावा फोटोग्राफी के पॉइंट ऑफ व्यू से इस कैमरा की स्पेसिफिकेशन लाजवाब है, मतलब मेरा फेवरेट कैमरा है ये 50,000 की प्राइस रेंज में। अब बात करते हैं वीडियो शूटिंग में ये कैमरा कैसा परफॉर्म करता है। तो गाइज वीडियो शूटिंग में जब आप इसमें 4K video का जब जो फीचर आपको मिलता है, यानी कि इस कैमरा में 4K video का फीचर दिया गया है, तो जब आप 4K video में शूट करेंगे 25 फ्रेम पर सेकंड की स्पीड पर, तो कुछ कंडीशंस हैं जिस पे आप जो है इस रेजोल्यूशन में शूट कर सकते हैं। यानी कि जो फोर के में जो वीडियो है वो क्रॉप होगी, यानी कि सेंसर से जितनी आउटपुट आनी चाहिए उतनी नहीं आएगी, थोड़ी सी क्रॉप होके आएगी। मान लीजिए जब इस कैमरा में आप फुल एच डी वीडियो बनाते हैं एग्जाम्पल के लिए, तो आपको रेजोल्यूशन मिलेगा इतना, बट जब आप फोर के में बनाते हैं तो रेजोल्यूशन हो जाएगा इतना, यानी कि क्रॉप होएगा चारों तरफ से, जिससे जो है क्वालिटी में थोड़ा सा आपको कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा। और जो फोकस की टेक्नोलॉजी है, ड्यूअल पिक्सल है या फिर आई ऑटो फोकस है, वो जो है फोर के रेजोल्यूशन में काम नहीं करता। इसके अलावा अगर आप फुल एच डी वीडियो में शूट करते हैं तो उसमें आपको नो डाउट सब बढ़िया मिलता है, ड्यूअल पिक्सल ऑटो फोकस भी काम करता है और आई ऑटो फोकस भी बढ़िया काम करता है। तो ओवरऑल काफ़ी अच्छा कैमरा है। पचास हज़ार की रेंज में अगर मैं बात करूँ, काफ़ी हद तक ओवरऑल कैमरा तो कैनन का 200D Mark II बहुत ही अच्छा कैमरा है, वो आप ले सकते हैं। निकॉन ब्रांड में गाइज अगर हम 50,000 की प्राइस रेंज में बढ़िया कैमरा देखें तो आपको देखने को मिलेगा निकॉन का D5600।
One of the most popular camera है, मोस्ट डिमांडिंग कैमरा है निकॉन की तरफ से। तो इस कैमरा की अगर मैं स्पेसिफिकेशंस की बात करूँ तो आपको देखने को मिलता है 24.2 मेगापिक्सल के साथ एक्स स्पीड 4 प्रोसेसर और 39 जो है आपको ऑटो फोकस पॉइंट्स इस DSLR में देखने को मिलेंगे, यानी कि 39 डॉट्स आपको मिलेंगे जब आप शूट करेंगे, आपको फोकस कराने के लिए मिलेंगे। इसके अलावा गाइज अगर आप हाई स्पीड शूटिंग करना चाहते हैं तो आप 5 FPS की स्पीड पर शूट कर सकते हैं, यानी कि एक सेकंड में 5 फोटोज इस कैमरा से आप लगातार खींच सकते हैं। और गाइज अगर हम बात करें ISO की तो ISO आप बूस्ट कर सकते हैं 100 से लेके 25,600 तक। तो ये तो होगी गाइज सारी फोटोग्राफी की स्पेसिफिकेशन। और अगर हम बात करें गाइज वीडियो शूटिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से तो आप कर सकते हैं guys full HD video 60 frame per second की स्पीड पर शूट। बट अगर मैं गाइज हैंड्स ऑन की बात बताऊं तो मुझे सेम प्रॉब्लम जो Nikon D3500 में लगी थी सेम D5600 में लगी। जो फोकस शिफ्टिंग है वो मुझे ज़्यादा स्मूथ नहीं लगी। जी हाँ, D3500 से अच्छी है इसकी, बट इतनी ज़्यादा अच्छी नहीं है कि मज़ा आ जाए। तो जो D5600 है वीडियो में मुझे कुछ खास नहीं लगा। फोकसिंग की प्रॉब्लम मुझे सबसे ज़्यादा जो है निकॉन के इन दोनों DSLR में लगी, D3500 और D5600। तो ओवरऑल गाइज फोटोग्राफी करने के हिसाब से जो क्वालिटी है फोटोज़ की वो काफ़ी अच्छी है, मतलब काफ़ी बढ़िया मिलती है। बट वीडियो में गाइज मुझे क्वालिटी ठीक ठाक सी लगी। तो ओवरऑल गाइज मैं फ़ोटोज़ के मामले में D5600 काफ़ी अच्छा कैमरा कहूँगा कि आप ले सकते हैं। अब करते हैं गाइज ब्रांड चेंज और देखते हैं पचास हज़ार की रेंज में सोनी का कौन सा कैमरा बढ़िया है। तो सोनी में आपको मिलने वाला है अल्फा A68, बहुत ही अच्छा कैमरा है। और इस कैमरा की अगर मैं स्पेसिफिकेशंस की बात करूँ तो आपको मिलता है सेम बाकी कैमरास के जितना 24.2 मेगापिक्सल का कैमरा और जो आपको ISO की सेंसिटिविटी है वो मिलती है 100 से लेके 25,600 की। तो ये तो होगी चीज़ें सेम, बट इस कैमरा में सबसे बढ़िया बात है वो है इसका फोकस। फोकस टेक्नोलॉजी काफ़ी एडवांस है, बहुत अच्छा फोकस है। आपको बाकी के कैमरास जो है उसमें मिल रहे थे 11 focus points, 39 focus points, but इसमें आपको मिलते हैं 79 फोकस पॉइंट्स। तो गाइज लो लाइट सिचुएशन में शूट करने के साथ साथ इसकी जो फोकसिंग पावर है वो भी काफ़ी ज़्यादा कमाल की है, काफ़ी अच्छा जो है इंप्रेसिव जो है ये कैमरा है। इसके अलावा फेस और आई डिटेक्शन का जो फीचर है फोकसिंग में वो भी आपको इस कैमरा में देखने को मिलता है। और अगर मैं वीडियो शूटिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करूँ तो वीडियो शूटिंग में गाइज आप शूट कर सकते हैं full H D video 50 frame per second की स्पीड पर। अब ओवरऑल मैं इस कैमरे का अगर कंक्लूजन बताऊँ तो काफ़ी अच्छा कैमरा है, नो डाउट वीडियो क्वालिटी अच्छी है, फोटोज़ की भी ठीक ठाक है, ज़्यादा अच्छी मुझे नहीं लगी। बट गाइज जो इस कैमरा में मेरे को कमी लगती है वो लगती है एक तो यूज़र इंटरफेस की। एज ए बिगिनर बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेट हो जाता है सोनी के अल्फ़ा 68 को समझना। इसके अलावा गाइज कॉम्पैटिबिलिटी अगर मैं, की अगर मैं बात करूं, मान लीजिए मेरे को लेंसेज की वैरायटी बहुत ज़्यादा चाहिए तो मुझे अल्फ़ा A68 में नहीं मिलती। काफ़ी लोगों का कहना ये होता है कि अल्फ़ा 68 में बहुत सारी वैरायटी है, बट मैं इस चीज़ को नहीं मानता, मतलब मेरे को ज़्यादा वैरायटी देखने को नहीं मिली। जितने थर्ड पार्टी ब्रांड्स, जितने कैनन के लेंसेज की वैरायटी माउंट वाले जो हैं हमें मिलती है वो इसमें नहीं मिलती, या फिर निकॉन की जितनी वैरायटी है वो अल्फ़ा A68 में मुझे देखने को नहीं मिलती। दूसरा फैक्टर गाइज मुझे जो इसमें कमी लगती है कि इसकी रीसेल वैल्यू थोड़ी सी कम है अल्फ़ा A68 की एज़ कंपेयर टू बाकी कैमरास की। बट ओवरऑल गाइज अगर मैं प्राइस के अकॉर्डिंग सारे फीचर्स देखूँ, स्पेसिफिकेशन देखूँ, काफ़ी इंप्रेसिव है। और इसमें एक खास बात और है जो बाकी कैमराज में नहीं मिल रही, वो है इन बॉडी स्टेबलाइजेशन। अगर आप हैंड हेल्ड शूट करना चाहते हैं, आप सिनेमैटिक वीडियो शूट करना चाहते हैं, वो भी हाथ से शूट करते हैं, कोई गिम्बल यूज़ नहीं कर रहे, तो आपको काफ़ी स्मूथ जो है वीडियो देखने को मिलेगी इस कैमरा से शूट करने पर। ये कैमरा में एक फीचर होता है इमेज स्टेबलाइजेशन का, जो काफ़ी हद तक झटकों को कम कर देता है, जो जर्क होते हैं वो वीडियो में कम से कम आने देता है। तो काफ़ी अच्छा ऑप्शन है अल्फ़ा A68 का, इस कैमरा को भी आप ले सकते हैं 50,000 की प्राइस रेंज के आसपास में। नेक्स्ट कैमरा गाइस जो मैं आपको अब रिकमेंड करने वाला हूँ, ये वाला कैमरा काफ़ी लाजवाब है। ये आपको 50,000 की प्राइस रेंज में नहीं मिलने वाला, थोड़ा सा आपको बजट अप करना पड़ेगा, ज़्यादा नहीं, आपको 58 या 59 के आसपास ये वाला कैमरा मिल जाएगा। बट ये वाला कैमरा जो है ना गाइज काफ़ी ज़्यादा कमाल का है, इसके अंदर ऑलमोस्ट सारे फीचर्स हैं। मैं आपको इसके फीचर्स बताता हूँ और ये कैमरा सबसे लेटेस्ट है। तो मैं बस सबसे पहले आपको नाम बताता हूँ कौन सा कैमरा है। तो इस कैमरे का नाम है कैनन का M50 Mark II। जी हाँ, बिल्कुल हाल ही में ये कैमरा लॉन्च हुआ था। और इस कैमरा की अगर मैं स्पेसिफिकेशंस की बात करूँ तो आपको मिलते हैं 24.1 मेगापिक्सल के साथ सेम ISO 100 से लेके 25600। बट अगर मैं फोकस पॉइंट्स की बात करूँ तो आपको मिलते हैं व्यू फाइंडर से शूट करने पर 143 फोकस पॉइंट्स और इलेक्ट्रॉनिक व्यू फाइंडर के अलावा मैं अगर मैं बात करूँ लाइव शूट पर, लाइव स्क्रीन पर आ, जब आप शूट करते हैं तो आपको मिलेंगे इसमें three nine seven five focus points. तो फोकस पॉइंट्स काफ़ी है गाइज, ईजिली आप सब्जेक्ट को जल्दी से शूट कर सकते हैं। इसके अलावा गाइज इसके अंदर फेस और आई डिटेक्शन का फीचर भी देखने को मिलता है। तो focusing speed guys no doubt काफ़ी कमाल की है, फोकस काफ़ी अच्छा है। इसके अलावा अगर आप हाई स्पीड शूटिंग करना चाहते हैं, फास्ट मूविंग सब्जेक्ट को फ्रीज करना चाहते हैं, तो 10 फ्रेम पर सेकंड की स्पीड जो है आपको इस कैमरा में देखने को मिल सकती है। एक सेकंड में 10 फोटोज लगातार आप खींच सकते हैं, बहुत ही कमाल की स्पीड है। तो ये तो हो गई फोटोग्राफी की स्पेसिफिकेशन। इसके अलावा गाइज अगर आप वीडियो शूट करना चाहते हो तो वीडियो आप कर सकते हैं इसमें 4K video 25 frame पर सेकंड की स्पीड पर, फुल एच डी वीडियो 50 फ्रेम पर सेकंड की स्पीड पर और H D video 120 frame पर सेकंड की स्पीड पर, यानी कि आप स्लो मोशन वीडियोस भी इसमें शूट कर सकते हैं एच डी मोड में। तो ये तो हो गए काफ़ी कमाल के फीचर्स जो आपको फोटोज़ और वीडियोस में बढ़िया बनाते हैं, मतलब बढ़िया इस कैमरा को बनाते हैं। बट अगर मैं बात करूं एक्स्ट्रा फीचर्स क्या हैं जो इसे काफ़ी अच्छा बना रहे हैं बाकी कैमरास के, तो इन सभी फीचर्स के अलावा इसमें काफ़ी तरह के एडवांस फीचर्स हैं, जैसे कि पोर्ट्रेट वीडियो मोड आपको देखने को मिलता है, ऑन स्क्रीन रिकॉर्डिंग बटन मिलता है, यानी कि टच स्क्रीन में ही आप रिकॉर्डिंग बटन कर सकते हैं, लाइव स्ट्रीमिंग मिल सकती है आपको, तो इस कैमरे से आप लाइव स्ट्रीमिंग भी कर सकते हैं। तो आपको ऑलराउंडर कैमरा जो है मिल जाता है M fifty mark two. थोड़े से पैसे आपको ज़्यादा डालने पड़ेंगे, बट आपको जो है काफ़ी अच्छी क्वालिटी है इस कैमरा में देखने को मिलती है, चाहे बात हो फोटोज़ की, चाहे हो वीडियो की, चाहे हो स्लो मोशन वीडियोज़, ऑलमोस्ट हर तरह का पर्पज़ जो है ये कैमरा आपका सॉल्व कर सकता है। अब आप में से काफ़ी सारे लोगों के माइंड में ये सवाल आ रहा होगा कि मैंने एम फिफ्टी क्यों नहीं रिकमेंड किया, एम फिफ्टी मार्क टू ही क्यों किया। तो गाइज एम फिफ्टी और एम फिफ्टी मार्क टू दोनों में प्राइस रेंज में ज़्यादा फ़र्क नहीं है, सिर्फ पाँच या छः हज़ार का ऑलमोस्ट फ़र्क है। तो हम पाँच छः हज़ार और डाल के अगर हमें इतने अच्छे फीचर्स मिल रहे हैं तो हम क्यों ना लें, इसलिए मैंने एम फिफ्टी आपको रिकमेंड नहीं किया। वो अब अच्छा ऑप्शन नहीं है, वो 2020 में अच्छा ऑप्शन था बट 2021 में वो अच्छा ऑप्शन नहीं है। पचास हज़ार के आसपास की प्राइस रेंज के मिररलेस कैमरा में जो एम फिफ्टी मार्क टू है गाइस, ध्यान रहे कि मिररलेस कैमरा है, DSLR नहीं है। अगर आपको मिररलेस और DSLR कैमरा में फ़र्क नहीं पता, मैंने एक स्पेशल वीडियो बनाई हुई है जिसका लिंक आपको यहाँ पर मिल जाएगा, या फिर आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उस वीडियो को देख सकते हैं और जान सकते हैं कि मिररलेस कैमरा और DSLR कैमरा में क्या फ़र्क होता है। अब सबसे बड़ा सवाल गाइज ये आता है कि मैंने इतने सारे कैमराज आपको बता दिए, पूरी वीडियो आपने एंड तक देखी, तो हो सकता है आपको कंफ्यूजन ज़्यादा हो कि यार इनमें से आप तो सबको बेस्ट कह रहे हैं, तो इनमें से कौन सा कैमरा बढ़िया है। तो गाइज मैं आपको बड़ा ही आसान तरीका बताता हूँ। जो मैंने आपको कैमराज बताए इनको सबसे पहले आप शॉर्टलिस्ट कर लें। शॉर्टलिस्ट करने के बाद गाइज आपने अपना बजट तय करना है कि आपका मैक्सिमम बजट कितना है। मान लीजिए आपका बजट मैक्सिमम तीस हज़ार रुपये है और उसके बाद आपने देखना है कि आपका पर्पस क्या है। मान लीजिए मैं मेरे को कैमरा लेना है और मेरा बजट है तीस हज़ार रुपये और मेरा पर्पस है कि मैंने सिर्फ और सिर्फ फ़ोटोज़ खींचने हैं, मेरे को वीडियो शूट से कोई मतलब नहीं है। तो गाइज़ मैं प्रेफर करूँगा निकॉन का डी थर्टी फाइव हंड्रेड, क्योंकि फ़ोटोज़ क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, उसमें फ्लैश लगाने के लिए भी अच्छी जो है इनपुट दे रखी है, सेंटर पिन है, सब कुछ है। तो मैं रिकमेंड करूंगा वो वाला कैमरा। इस तरह से आपने गाइज अपने बजट के अकॉर्डिंग, अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग आपने कैमरा चूज़ करना है कि कौन सा कैमरा आपकी डिमांड्स को पूरी कर रहा है और किस में आपके पैसे बच रहे हैं। हर कैमरा की अपनी खास बात है, ऐसा कोई कैमरा इनमें से नहीं है कि आप मतलब सारी चीज़ों में उसे यूज़ कर सके। हर कैमरा में कोई ना कोई कमी या फिर कोई ना कोई फ़ायदा ज़रूर है। तो ये चीज़ गाइज आपने अपने अकॉर्डिंग देखने कि आपको कौन सा कैमरा चाहिए, क्या आपकी रिक्वायरमेंट है। अगर आपको फोटोज़ में अच्छा चाहिए तो उस हिसाब से देखें, आपके बजट में वीडियोज़ में चाहिए तो उस हिसाब से देखें। मैंने हर कैमरा की बेस्ट चीज़ आपको बता दी है कि कौन सा कैमरा किस चीज़ में बेस्ट है, किस सिनेरियो में बेस्ट है। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। और इन जो कैमरास के परचेजिंग लिंक्स अगर आप खरीदना चाहते हैं वो भी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया, आप वहाँ से काफ़ी सारे जो कैमराज हैं उनके लिंक आपको मिल जाएंगे। तो ठीक है गाइज, मिलते हैं आप सभी से अगली वीडियो में। आप सभी अपना ध्यान रखें।